नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. 22 अगस्त को बुध वक्री चाल चलते हुए राशि परिवर्तन करेंगे और कर्क राशि में गोचर करेंगे। वक्री अवस्था में ही कर्क राशि में इस गोचर के दौरान 29 अगस्त को बुध देव मार्गी होंगे। फिर 4 सितंबर को बुध देव मघा नक्षत्र में गोचर करेंगे और बुध देव राशि परिवर्तन भी करेंगे। वैदिक ज्योतिष की अगर हम बात करें तो कुंडली में बुध अगर मजबूत स्थिति में हो तो व्यक्ति के जीवन में सभी तरह का सुख सुविधाएं मिलती है, तेज बुद्धि होती है, अच्छा स्वास्थ्य का वरदान भी बुध देव देते हैं। साथ ही लॉटरी, जुआ, सट्टा व्यापार में अपार सफलता ऐसे लोग प्राप्त करते हैं। ज्योतिष रहस्य जैसी विद्या में ये निपुण होते हैं। ज्योतिष के अनुसार जब कोई ग्रह अपनी सीधी चाल की बजाय उल्टी गति से चलता है तो इसे वक्री होना कहते हैं। अक्सर ग्रहों की वक्री चाल होती रहती है और लेकिन एक्चुअली में यह होती नहीं है, केवल प्रतीत होता है कि कोई ग्रह आगे चलने के बजाय पीछे की ओर चल रहा है और इसे ही ग्रहों का वक्री होना कहते हैं। तो बुध देव जब वक्री होंगे तो इसका प्रभाव क्या पड़ेगा, क्योंकि बुध 24 अगस्त को उदित हो जाएंगे, 22 अगस्त को वो कर्क राशि में वक्री अवस्था में आएंगे और 24 को उदित हो जाएंगे। तो जैसे ही वो उदित होंगे आधा बल उनका लौट आएगा, क्योंकि उदित हो गए तो सूर्य से जो दूर हो गए उनकी अपनी ताकत लौट आई और 29 तारीख को बुध मार्गी हो जाएंगे। कर्क में जब वो आएंगे तो आसला, आश्लेषा नक्षत्र जो उन्हीं का नक्षत्र है इसमें रहेंगे। बुध जो कर्क राशि में रहेंगे तो नक्षत्र का बल भी होगा, उदित होने का घमंड रहेगा, जोर रहेगा, मार्गी होना कहिए तो यहाँ पर शत्रु के घर में, लेकिन कमजोर अवस्था में नहीं, बली अवस्था में। वृश्चिक राशि, बुध आपके आठवें ग्यारहवें भाव के स्वामी हैं और इस समय नौवें भाव में वक्री अवस्था में। तो ऐसे में कर्क राशि में जब बुध आएंगे आपके भाग्य में गिरावट आएगी, क्योंकि लाभ प्राप्ति तो होगा लेकिन थोड़ा सा देरी से। करियर में आपको काम के मामलों में आपके जो वरिष्ठ हैं, जो आपके सहकर्मी हैं, थोड़ी सी चुनौतियां रहेंगी। व्यापारी भाइयों को हालांकि लाभ तो होगा, पर जरूरत से ज़्यादा उधार देना या आंखें बंद कर किसी पर भरोसा करना, स्टाफ लोगों पर नज़रें ना बना बनाए रखना, ये चीज़ें चिंता की विषय हो सकती है। इसलिए हर तरफ नज़रें बनाए रखें और तभी आपको आर्थिक नुकसान कम होगा।
अगर आपके पर्सनल लाइफ की बात करें तो सेंसिटिव जो मामले हैं, भावनात्मक जो समस्याएँ हैं, वो थोड़ा परेशान करेगी और पिता के स्वास्थ्य का थोड़ा ख्याल रख लीजिएगा तो आपके लिए बहुत उत्तम रहेगा। तो इसमें अपने पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखने की आवश्यकता है। तो थोड़ा सा भाग्य का साथ आपको मिलेगा, लेकिन थोड़ा देर से। वहीं दूसरी तरफ आपके अष्टम भाव के स्वामी भाग्य भाव में, अष्टम भाव को हमेशा ही बुरा लोग मानते हैं, लेकिन अष्टम भाव जो होता है आपके नए काम शुरू करने की शुरुआत के लिए होता है, नया प्रपोजल होता है और उसको यहाँ पर से आगे बढ़ने का एक रास्ता देता है। तो इस समय यात्राएं होंगी, पिता का सपोर्ट थोड़ा मिलेगा, ऐसा नहीं कि एकदम से नहीं मिलेगा, पर थोड़ा सा आपके पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखना है और भाग्य से आपको लाभ मिलेगा, भाग्य से पैसा जरूर आएगा। थोड़ी बेचैनी रहेगी और आपको लगेगा जैसे सब कुछ थोड़ा सा आपको अंदर से बेहतर फील नहीं करा रहा। किसी भी तरह का विवाद में मत पड़िएगा। विवादों में हालांकि विजयश्री है, लेकिन उन चीज़ों में ना पड़े तो ज़्यादा है, नहीं तो बेचैनी और बढ़ेगी। और आप एकदम से जैसे चीज़ों को अगर थोड़ी भी कोई बिगड़ी हुई है उसके बारे में सोचना शुरू करेंगे तो और ज़्यादा बिगड़ जाएगी चीज़ें भी, आपकी बेचैनी भी बढ़ेंगी और आप थके थके महसूस करेंगे। इसलिए पॉजिटिव सोच के साथ आप दिन की शुरुआत करें तो चीज़ें स्थिर रहेगी। तो ओम बुम बुधाय नमः इस मंत्र का नियमित रूप से जप कीजिएगा, आपको इसका बेनिफिट जरूर मिलेगा। हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।